Hello everyone this is Preetikaushik और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है measures initiated by the government to improve marketing system. यानी कि गवर्नमेंट के थ्रू लिए गए स्टेप्स जो कि गवर्नमेंट ने लिए MarketingSystem को इम्प्रूव करने के, वो हमने स्टडी करने हैं, measure initiated by the government to improve marketing system. सबसे पहले हमने ये देखना है कि जो भी मतलब गवर्नमेंट ने मेजर स्टेप्स उठाए कि ताकि हमारा MarketingSystem इंप्रूव हो जाए, वो क्यों लिए थे। देखो जैसे कि तुम्हें पता है कि हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर यानी कि इंडिया जो है प्राइम, प्राइमरी सेक्टर जो है इंडिया, उसके ऊपर प्राइमरी सेक्टर के ऊपर ज़्यादातर डिपेंड है। हमारी पूरी पॉपुलेशन जो है seventy percent population, working population का सेवेंटी परसेंट एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड है। तो कहते हैं, और जो एग्रीकल्चर रूरल मार्केटिंग थी वो हमारी उसके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी। क्यों? क्योंकि जो ब्रिटिशर्स से हमें मिली थी हमारी एग्रीकल्चरल इकोनॉमी, वो कैसे मिली थी, उसके अंदर हमारे बीच में जो होते थे, जैसे जो फार्मर्स हैं, जो एक्चुअल ओनर है, मतलब जो एक्चुअल कल्टीवेट कर रहे हैं सोयल को, और जो बीच में ओनर्स होते थे वो अलग-अलग होते थे। यानी कि सोयल को फर्टिलिटी करना, सब कुछ करना, जो भी मेंटेन करना था और जो भी कुछ उगाना था वो तो फार्मर्स करते थे, टीनेंट्स करते थे, और उसके बावजूद वो सारा का सारा आउटपुट वो बीच वाले मिडल मैन को दे देते थे, उसके बाद वो ब्रिटिशर्स को देते। तो इस तरीके से हमारा प्रोसेस चलता था। उनके जाने के बाद भी हमारा ऐसा ही सिस्टम रहा कि जो होंगे पीजेंट्स होंगे, जो टीनेंट्स होंगे, जो फार्मर्स होंगे, वो केवल क्या करेंगे, बस उस फसल को उगाएँगे। उगाने के बाद मतलब जब सब कुछ हो जाएगा, कटने के बाद जब वो निकल के आ जाएगी, उसके बावजूद वो उसको बेचने के लिए, मतलब ऐसा होता था कि उनके पास कोई प्रॉपर मंडी नहीं है जहाँ पे वो जाके बेच सकते हैं। तो प्रॉपर कोई सामान नहीं था, मतलब प्रॉपर तरीके से मार्केटिंग नहीं थी ना उनके वो एडवर्टाइज़ कर सकते थे, ना अपने जो भी प्रोड्यूस उनका हुआ उसको गैदर करने के लिए, प्रोसेसिंग करने के लिए, ग्रेडिंग देने के लिए, पैकेजिंग करने के लिए, उनके पास मार्केटिंग जो सिस्टम थे वो अच्छे तरीके से डेवलप्ड नहीं थे उस टाइम के। तो जो फार्मर्स होते थे उनको लॉस, अ, झेलना पड़ता था, मतलब लॉस तो होगा ही जब उनके पास उनकी जो आउटपुट की जितनी कॉस्ट लगनी चाहिए वो नहीं लग रही है। क्यों? क्योंकि वो उनके पास इतनी नॉलेज नहीं थी कि इनका कैसे क्या करना है, जब कोई था ही नहीं, सोर्स नहीं था, अच्छे तरीके से MarketingSystem डेवलप्ड नहीं था। तो गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स लिए कि MarketingSystem को इम्प्रूव किया जाए। तो फर्स्ट पॉइंट आता है रेगुलेटेड मार्केट। सबसे पहले गवर्नमेंट ने मार्केट्स को रेगुलेट कर दिया, जहाँ पे सेल और परचेज की जाएगी उस प्रोड्यूस की जो कि मार्केट के थ्रू मॉनिटर्ड होगा, मार्केट कमेटी के थ्रू। कहता है इस मार्केट कमेटी के अंदर गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव इंक्लूड होंगे, फार्मर्स इंक्लूड होंगे और ट्रेडर्स इंक्लूड होंगे। मार्केट सिस्टम जो रहा इसमें transparent with strict vigil on the proper use of proper scales of weights. कहता है फिर क्या किया गया, फिर जो ये मार्केट कमेटी थे इसने अपने स्टैंडर्ड मेंटेन किए कि कितना वेट पे कितना स्केल होगा, किस तरीके से प्रॉपर स्केल और प्रॉपर वेट के लिए स्केल, सब कुछ एस्टेब्लिश किया गया कि प्रॉपर मार्केटिंग के थ्रू हम जो भी फार्मर्स के आउटपुट होगी उसको लेंगे एक प्रॉपर प्राइस पे। तो कहते हैं जो मार्केट कमेटी थी उसने विश्वा-, विश्वास दिलाया फार्मर्स को कि उनको उनकी प्रोड्यूस का, उनको उनकी आउटपुट का अप्रोप्रिएट प्राइस मिलेगा। ठीक है, तो रेगुलेटेड मार्केट्स बना दिए गए। सबसे पहले गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया। दूसरा स्टेप लिया गवर्नमेंट ने कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर MarketingSociety।
कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर MarketingSociety बनाई, जहाँ पे गवर्नमेंट ने एनकरेज किया कि cooperative agriculture MarketingSociety formulate की। कहते हैं इन सोसाइटी में क्या होता था कि फार्मर्स अपने आप को बार्गेनर्स मान, मतलब बार्गेनर्स तो वो थे, बेटर बार्गेनर्स बनाने के लिए उन्होंने कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाई, यानी कि जो भी उन फार्मर्स के इंटरेस्ट से मैच करती जो सोसाइटी है उसी को वो ज्वाइन कर लें। पहले तो उसको ज्वाइन करें, उसके बाद जो भी वहाँ के ट्रेडर्स हैं, जो भी वहाँ के फार्मर्स हैं उस कोऑपरेटिव सोसाइटी के, उनसे मिल बैठ के बात करें, जो भी उनकी प्रॉब्लम आ रही है उनको बताएँ। उसके बावजूद अगर उन सभी फार्मर्स को सेम प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो वो सारे मिलकर आवाज़ उठाएँगे, चाहे बेटर प्राइस के लिए है चाहे फिर किसी भी बात के लिए, और वो उस जो सेल होगी, मतलब जो प्रोड्यूस होगा उसकी सेल को वो कलेक्टिव करेंगे। ठीक है, तो कोऑपरेटिव फार्मिंग जो था एक सिग्निफिकेंट प्रोग्रेसिव स्टेप था एग्रीकल्चर MarketingSystem के अंदर। थर्ड पॉइंट में कहता है provision of warehousing facility. फिर उसके बाद जैसे पहले था तो कुछ कोई भी वेयर हाउसिंग फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट के थ्रू नहीं दी जाती थी। वेयर हाउसिंग मतलब कि स्टोर करने की कैपेसिटी, जहाँ पे हम जो भी आउटपुट एक बार फार्मर ने निकाल लिया उसको कहाँ पे स्टोर करके रखें। तो वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड कराई गवर्नमेंट ने। सेंट्रल और state warehousing corporation are the principal government agencies offering storage space for the farmers. Farmers के लिए स्टोरेज स्पेस एस्टेब्लिश किया गया सेंट्रल लेवल पे भी और स्टेट लेवल पे भी। Storage help the farmers to sell their produce at a time when the market price is lucrative, यानी जो मार्केट प्राइस उनके अकॉर्डिंग होगा, जब मार्केट प्राइस हाई होगा उस टाइम पे वो अपनी प्रोड्यूस को सेल करेंगे, वो लॉस में सेल नहीं करेंगे। तो इसके लिए उनको चाहिए वेयर हाउस। तो कहता है वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी प्रोवाइड कराई गई गवर्नमेंट के थ्रू। फोर्थ पॉइंट में कहता है सब्सिडाइज्ड ट्रांसपोर्ट। कहता है subsidised transport, railway are offering subsidised transport facility to the farmers to bring their produce to the urban markets where often they get a better deal. कहता है अगर रूरल एरिया के अंदर पहले से बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है, एग्रीकल्चर है वहाँ पे, सभी एग्रीकल्चर सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो सभी के पास मतलब आउटपुट निकल के आ रही है, तो वहाँ पे अगर तुम अपना जो भी तुमने प्रोड्यूस किया उसको अगर बेचने लग जाओगे तो तुम, तुम्हें उसका कम प्राइस मिलेगा। लेकिन अगर तुम बाहर अर्बन एरिया में जाके बेचते हो तो तुम्हें उसका प्राइस हाई मिलेगा। तो कहता है जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम अगर जब तक डेवलप्ड नहीं होगा, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जब तक डेवलप्ड नहीं होंगी, तो तुम अपने सामान को वहाँ तक भेजोगे कैसे? तो इसीलिए ट्रांसपोर्ट को सब्सिडाइज रेट पे प्रोवाइड कराया गया मेनली रेलवे को। फिफ्थ पॉइंट में कहता है डिसेमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन। कहता है जो इन्फॉर्मेशन थी उसका फैलाव बढ़ाया गया, उसको हर जगह डिसअप्रोप्रिएट किया गया, फैलाया गया। उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, ये सब एंगेज्ड हुए, जहाँ पे मार्केट से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चल रही है जो फार्मर्स तक पहुँचनी ज़रूरी होनी चाहिए, तो वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जैसे रेडियो वगैरह इनके थ्रू फार्मर्स तक वो बात पहुँचने लगी, चाहे फिर न्यूज़पेपर है, मतलब कोई भी बात है, जैसे उन्होंने मार्केट कमेटी ने कोई भी डिसीजन लिया कि हम अब, अब की बार ये प्राइस रखने वाले हैं तुम्हारी आउटपुट का, तो वो प्राइस है उनको न्यूज़पेपर के थ्रू, रेडियो के थ्रू, टेलीविज़न के थ्रू उनको पता चलने लगा। तो कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया को भी डेवलप किया गया।
सिक्स पॉइंट आता है एमएसपी पॉलिसी। एमएसपी पॉलिसी आप सब फैमिलियर होंगे, नहीं भी होंगे तो अभी ये किसान आंदोलन चल रहा है तो आप सबको और ज़्यादा समझ आ गया होगा। एमएसपी की फुल फॉर्म होती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस पॉलिसी। कहते हैं ये इंपॉर्टेंट स्टेप लिया गया था गवर्नमेंट के थ्रू और उन्होंने कह दिया कि एग्रीकल्चर सेक्टर को अब तुम डेवलप करेंगे, एग्रीकल्चर के MarketingSystem को इंप्रूव करने के लिए गवर्नमेंट ने स्टेप लिया। एमएसपी जो होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जो कि फार्मर्स को ये एश्योरेंस दिलाता है कि उनका जो प्रोड्यूस है, जो परचेज किया जाएगा गवर्नमेंट के थ्रू, वो एक स्पेसिफिक स्पेसिफाइड प्राइस पे होगा। यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस का मतलब है कि एटलीस्ट इतना मिनिमम तो तुम्हें अपनी आउटपुट का मिलेगा ही मिलेगा। मतलब इससे कम पे अगर तुम्हें कोई दे रहा है तो तुम्हें अपन मतलब इससे कम पे अगर कोई जो भी बायर है वो खरीद परचेज कर रहा है तुमसे तो तुम्हें बेचने की ज़रूरत नहीं है, गवर्नमेंट अवेलेबल है। गवर्नमेंट अगर तुम्हारा मतलब तुमने देखो बाय चांस तुम्हारे पास जो भी आउटपुट निकल के आए वो आउटपुट है, उसका जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है ना वो सौ रुपये है, ठीक है। लेकिन तुम जब उसको बेचने गए तो वो कह रहे हैं हम नब्बे रुपये में लेंगे, ठीक है। तो जब वो नब्बे रुपये बोल रहे हैं ना तो तुम्हारे पास ये ऑप्शन है कि तुम उसको नब्बे रुपये का ना दो। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट ने कह रखा मिनिमम सपोर्ट प्राइस हमारा सौ रुपये है, तो गवर्नमेंट इस बात पे लायबल होगी कि वो तुम्हारे प्रोड्यूस को सौ रुपये में परचेज करेगी ही करेगी। ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, ये तुम्हारा हक है कि मिनिमम एटलीस्ट हम इतने पे तो बेचेंगे, इससे कम पे हम नहीं जाएंगे, नब्बे पे हम नहीं बेचने वाले, सौ तो अगर मिनिमम सपोर्ट प्राइस है तो हम इसी पे बेचेंगे। तो कहता है तो इसीलिए जो फार्मर्स अब फ्री हो गए, वो अपने प्रोड्यूस को बेच सकते थे आराम से। जो हायर प्राइस होता है एमएसपी से ज़्यादा, अगर एमएसपी से ज़्यादा अगर तुम 110 में ले रहे हो तो लो, अगर तुम 110 से कम में ले रहे हो तो छोड़ो, हम इससे मतलब 100 से भी कम में ले रहे हो तो हम 100 पे ही दे के आएंगे। तो फार्मर्स को क्या हो गया, अब उनको एक मिनिमम इनकम तो आएगी अगर वो अपने क्रॉप को बेचेंगे। तो ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस ने ये उनको एश्योरेंस दिलाया फार्मर्स को कि टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम एटलीस्ट तुम्हें इतने पे तो अवेलेबल कराएंगे ही कराएंगे, मतलब इतना प्राइस तो तुम्हें तुम्हारे आउटपुट का मिलेगा ही मिलेगा। तो ये जो हमने स्टडी किए, ये हमने स्टडी किए थे गवर्नमेंट के थ्रू लिए गए जो भी इनिशिएशन है, जो भी मेजर स्टेप थे गवर्नमेंट ने लिए MarketingSystem को इम्प्रूव करने के लिए। तो आज के लिए इतना ही। Hope you like it. Thanks for watching. Like, share, comment and subscribe Preetikaushikclasses. Bye bye, take care, keep watching.